ह? our आइ, हर एप दौन हए हम सुवरा तीकता हार किसी की चाहत होती है और इस चाहत को पूरा करने के लिए हमें करने पढ़ते हैं बहुत सारी पर्याश, बहुत सारी कोशिश और बहुत सारे चेंज अपने lifestyle में, अपने diet में, अपने skincare routine में, यू कहें कि पूरी personality को change करनी होती है. आज के वीडियो में मैं बात करने वाली हूं एक weekly program के बारे में, तो इस program को आप सताह में एक दिन करके और बन सकते हैं एक हेल्दी अगलोई स्कीन के माली तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो में हम एक ऐसे प्रोग्राम लेकर आए हैं जिसे आपको एक सप्ता में एक बार अपीन स्टेप में फॉलो करना है इसे आप सेटी एम भी कह सकते हैं सेटी मिन्स की रेगुलर करनी होती है लेकिन आज में मात करने वाली हूं हम आपको बता दू यह जो पर सकते हैं चैहें ऐली हो ड्राइभ हो कंबिनेशन हो या नॉर्मल हो यह सबके लिए ही पर-फिक्ट है और इसमें एज की कोई बांदि नहीं है 14 साल से उपर का हर लड़का या लड़की इसे follow कर सकते हैं तो सबसे पहला step हमारा होगा cleansing अब आप सोच रहे होंगे कि cleansing ही क्यों हम अपने face का face wash करके भी तो clean करते हैं लेकिन नहीं face wash हमारे skin के upper layer को clean करता है लेकिन क्या आपको पता है कि cleansing आपके skin के upper layer के सांसा आपके dermis layer यानि skin के second layer को भी clean करता है जिससे blackheads, whiteheads या races हमारे skin में नहीं होता है या अगर होता है तो उसे बहुत कम करता है तो चलिए वीडियो को start करते हैं और cleansing बनाने के लिए हमें क्या-क्या कर रहा है उसे देखते हैं इस special cleanser को बनाने के लिए हमारा जो main ingredients है वह है चावल का आटा चावल में starch होता है जिससे इसमें whitening property बहुत जादा होता है और इसमें deep cleansing property भी होता है जो हमारे skin को अंदर तक clean करता है दूसरा ingredient है honey honey हमारे skin को नमी प्रदान करता है जो कि बहुत जरूरी है और तीसरा ingredient है rose water यानि गुलाब जल और आप सबको तो पता ही होगा कि rose water हमारे skin के लिए कितना helpful है कितना useful है तो चलिए अब देखते हैं इसे बनाने का बीधी एक चमच चावल एक चमच हनी और एक चलमच गुलाब जल डालकर एक अच्छा सा paste तयार कर लें और इस paste को अपने चेहरे और गर्दन पे अच्छे से लगा लें ताकि चेहरा और गर्दन का कलर अलग अलग ना दिखे इसे 3-4 मिनट तक मसाज करें मसाज करने के बाद 5 मिनट के लिए अपने स्कीन पे छोड़ दें और 5 मिनट बाद हलके गुनगुने पानी चे फेसको वास कर लें आपका क्लिंजिंग का प्रोसेस कमप्लीट हो गया क्लिंजिंग के बाद हम करेंगे इसकीन का टोर्णिंग टोनर बनाने के लिए हम क्या क्या करेंगे चलिए दिखते हैं टोनर बनाने के लिए एक गिलास पानी में दो चमच शौफ डाले और इसे तब तक बॉयल करना है जब तब की पानी आधा न बचे जब पानी बॉयल होकर आधा हो जाए तो आपका टोनर तयार है इस toner को किसी spray bottle में transfer कर लें ताकि face पे easily spray कर सकें अगर आपके पास spray bottle नहीं है तो आप इसे cotton से भी इस्तिमाल कर सकते हैं इस toner की खासियत है कि toner में हमने इस्तिमाल किया है शौफ शौफ में skin को shrink करने की property होती है जिससे की open force की problem खतम हो जाती है ये toner बहुत ही effective है toner को पूरे face पे अच्छे से apply करना है और इसे apply करने के 5 मिनट बाद ही अब mask apply करेंगे ये skin care का हमारा third और last step है mask mask बनाने के लिए हमारा सबसे important जो ingredient से वो है केला केला में बहुत ज्यादा मत्रा में होता है potassium जो कि आप सब को पता है जिसके वज़ा से ये हमारे skin के हपते भर के damage को repair करता है और हमारा दूसरा ingredient से आलू का रस यानि potato juice तो इस juice में होता है skin lightening property ये skin को light करता है और skin को result करता है और third ingredient से वो है मैदा तो आप देखेंगे कि इसे बनाना कैशे है और इसे apply कैशे करना है पास्क बनाने के लिए आपको आधा केला लेना है और इसे अच्छे से mask कर लेना है यानि paste form में कर लेना है इसके अंदर दो चमच आलू का juice मिला लेंगे और एक से दो चमच हम मैदा लेंगे और इसमें अच्छे से मिला के एक paste बना लेंगे इस paste को face पे अच्छे से लगा लेना है इस paste को आप आखों के उपर या आखों के नीचे भी apply कर सकते हैं क्योंकि इसका कोई side effect नहीं है इसमें सारे ingredients natural है इस paste को अपने face पे apply करने के बाद 20 मिनट के बाद इसे ठंडे पानी से धो लेना है इसे धोने के बाद आप अपने skin पे कोई भी moisturizer जरूर लगाएं ये तीन step का process आपको बहुत ही बेहतरीन result देने वाला है आपके skin के sunburn, pigmentation, open pores, dark circles, aging marks ये सारे problem को shelf कर देगा अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो like, share और subscribe करना ना भूले